Hello everyone, welcome to BioWorld. इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं तीसरा टाइप ऑफ Mutation जो कि है जीनोमिक Mutation, जिसे कि हम कहते हैं Ploidy. लेकिन उससे पहले हम हमने प्रीवियस वीडियो में क्या डिस्कस किया एक ब्रीफ में देख लेते हैं। हमने जो सेकंड टाइप ऑफ Mutation है वो जो देखा वो कौन सा था बेटा? सेकंड टाइप ऑफ Mutation देखा वो था क्रोमोसोमल एबरेशंस। क्रोमोसोमल एबरेशंस, यहाँ पर एबरेशंस का मतलब क्या है कि it is in the disorder, जिसमें हमने चार डिफरेंट टाइप्स देखे क्रोमोसोमल एबरेशंस के, जिसमें हमने देखा डिलीशन, जिसमें कि क्रोमोसोम डिलीट हो जाता है, उसके दो टाइप्स देखे। डुप्लीकेशन देखा जिसमें डबल हो जाता है, more copies of chromosome get formed. Then inversions, जिसमें कि वो क्रोमोसोम जो सेगमेंट है वो 180 डिग्री में रोटेट हो जाता है। और लास्ट में देखा हमने ट्रांसलोकेशंस, ओके, जहां पर एक नॉन होमोलॉगस क्रोमोसोम, दो नॉन होमोलॉगस पेयर्स जो होती है उनमें से एक पेयर का क्रोमोसोम दूसरे पेयर में ट्रांसफर होता है, इसे कहते हैं ट्रांसलोकेशन। तो ये हम सिर्फ ब्रीफ नहीं मैंने आपको रिवाइज करके दिया। अभी इस वीडियो में हम लोग देखेंगे third type, that is the genomic mutation. बेटा हमने देखा कि Mutation ये जो है बहुत ही छोटा टॉपिक दिया हुआ है अपने एनसीईआरटी में, लेकिन it's very important topic. इसके लिए हम इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ रहे हैं, इसको आप, इससे आपको फायदा ही फायदा होगा। तो पहले हमने देखा कि पॉइंट Mutation जो कि जीन विद इन the gene होता है, उसके बाद में हमने देखा क्रोमोसोम, एक क्रोमोसोम में का Mutation जिसमें हमने देखा क्रोमोसोमल एबरेशंस। अभी हम लोग थोड़ा लार्जर स्केल पर आ रहे हैं जहां पर हम लोग देखेंगे जीनोमिक Mutation. तो what is genomic mutation? Genomic mutation बेटा क्या होता है? Genomic mutation means what? It is directly the change in the chromosome number. Chromosome number में चेंज होना, ओके, क्रोमोसोम नंबर में चेंज होना, या तो chromosome number, entire chromosome number बढ़ना या तो फिर कम होना, इसे कहते हैं Ploidy या जीनोमिक Mutation, जिसे कि Ploidy भी कहते हैं। तो देखा, पहले हमने देखा पॉइंट Mutation में या जीन Mutation में हमने क्या देखा, एक न्यूक्लियोटाइड पेयर, एक बेस पेयर या एक न्यूक्लियोटाइड वहां पर चेंज होता है। क्रोमोसोम में क्या, क्रोमोसोमल एबरेशंस में हमने क्या देखा कि क्रोमोसोम का पर्टिकुलर सेगमेंट का जो है वो एडिशन होता है या डिलीशन होता है। अभी जो थर्ड टाइप है जो कि है जीनोमिक Mutation, यहाँ पर क्या होता है, एंटायर क्रोमोसोम आइदर वो ऐड होता है या तो फिर वो डिलीट होता है, या तो कम होता है या तो ऐड होता है। मतलब कि क्या होता है बेटा, यहाँ, यहाँ एंटायर क्रोमोसोम का जो है वो यहाँ पर इन्वॉल्व है, एंटायर क्रोमोसोम यहाँ पर इन्वॉल्व है, ना कि क्रोमोसोम का सेगमेंट, जो कि हमने देखा था क्रोमोसोमल एबरेशंस में। तो यहाँ पर एंटायर क्रोमोसोम या तो फिर ऐड होगा या तो फिर वो कम होगा। ओके, इट विल लूज और it will get added. Okay, तो that is what is ploidy. Okay, that is what is ploidy. तो Ploidy क्या है बेटा, हम लोग देखते हैं यहाँ पर ये जो Ploidy है, ploidy, ploidy means what, change in the chromosome number. Okay, जो क्रोमोसोम नंबर होता है, chromosome number it, it gets changed. Okay, तो चेंज मतलब क्या, either a new chromosome is added or the new chromosome is get subtracted, you can say, or a loss of chromosome occurs. Okay, तो अभी ये कैसे होता है, ये हम लोग ह्यूमन का एग्जाम्पल लेके हम लोग देखेंगे, हमारा खुद का एग्जाम्पल हम लोग देखेंगे और उसमें हम लोग देखेंगे कि कैसे ये क्रोमोसोम एंटायर, यहाँ पर जो बात हो रही है बेटा वो है एंटायर क्रोमोसोम की, यहाँ पर पर्टिकुलर सेगमेंट ऑफ क्रोमोसोम की बात नहीं हो रही है। जो बात हमने क्रोमोसोमल एबरेशंस में किया था, क्रोमोसोमल एबरेशंस में हमने क्या किया था, एक पर्टिकुलर सेगमेंट का जो है क्रोमोसोम का वो वहां पर डिलीट होता है या तो फिर वो ऐड होता है, उसे जो हम डुप्लीकेशन कहते हैं, या तो फिर वो इन्वर्ट होता है, या तो एक क्रोमोसोम पेयर से दूसरे क्रोमोसोम पेयर में जाता है। वहां पर हमने देखा क्रोमोसोम का एक पर्टिकुलर सेगमेंट, बट जो Ploidy होता है बेटा, ये ध्यान से सुनो मेरी बात बच्चों, कि जो Ploidy होती है, Ploidy में क्या होता है बेटा, Ploidy में जो है वो एंटायर क्रोमोसोम जो है वो वहां पर इन्वॉल्व होता है, ना कि एक पर्टिकुलर सेगमेंट ऑफ क्रोमोसोम। तो एंटायर क्रोमोसोम जो है वो यहाँ पर बढ़ता है या तो फिर वो घटता है, लेकिन उसके भी बहुत सारे टाइप्स है, वो आज हम देखने वाले हैं। तो बच्चों आई थिंक ये इतना डिस्कशन के बाद आपको समझ में आ गया होगा इसे क्यों जीनोमिक Mutation कहते हैं, क्योंकि वो जीनोम मीन्स क्या होता है बेटा, what is genome, genome means what, genome means entire set of chromosome.
ऑफ क्रोमोसोम। तो सेट में जो है, यहाँ पर जो सेट होता है उसमें क्या होता है, एक तो क्रोमोसोम ऐड होता है या तो फिर वो सब्सट्रैक्ट होता है, इसलिए इसे कहते हैं जीनोमिक Mutation, जिसे कि Ploidy के नाम से भी जाना जाता है। तो इसमें देखो बेटा, ये तो हमने पढ़ लिया कि it is the change in the chromosome number. अब इसके दो टाइप्स होते हैं, कौन से कौन से दो टाइप्स होते हैं, मैं इसको अभी इरेज कर देता हूं। कौन से कौन से दो टाइप होते हैं, एक जो होता है बेटा, हम लोग ब्लैक ही कलर लेंगे, एक जो टाइप होता है बेटा वो होता है Euploidy. एक जो होता है बेटा कौन सा होता है, Euploidy, ओके। और दूसरा जो होता है बेटा वो होता है अन, अन शब्द ऐड हो गया और उसके बाद में हो Euploidy. देखो बेटा इसमें और इसमें क्या शब्द का अंतर है, सिर्फ अन शब्द का अंतर है, अनयूप्लॉइडी और Euploidy. तो ये थोड़े से एक दूसरे से समवॉट डिफरेंट है, इसके लिए इनका नाम ऐसे दिया हुआ है। तो अभी Euploidy मतलब क्या और अनयूप्लॉइडी मतलब क्या, हम लोग एग्जाम्पल के जरिए यहाँ पर समझते हैं, ओके। तो देखो बेटा, यहाँ पर मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ, ह्यूमन बीइंग का एग्जाम्पल लेता हूँ, ओके। एग्जाम्पल ऑफ, एक minute, example of human being, example of human being, okay. अभी देखो बेटा, ह्यूमन बीइंग्स में जो है वो कितना यहाँ पर पेयर्स होते हैं क्रोमोसोम्स के, क्रोमोसोम्स, क्रोमोसोम्स जो होते हैं बेटा कितने होते हैं, या तो होते हैं 46 और इसे हम क्या बोल सकते हैं 23 पेयर्स। कितने होते हैं बेटा, 46 या 23 पेयर्स, ओके। ये जो होते हैं ये क्रोमोसोम्स होते हैं, नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स। नॉर्मल जो ह्यूमन बीइंग है, जो जिसे हम डिप्लॉयड कहते हैं, हम, हम लोग डिप्लॉयड है क्योंकि हमारा जो बर्थ हुआ है वो दो हैप्लॉइड गैमेट्स के फ्यूजन के बाद में जो जाइगोट फॉर्म हुआ डिप्लॉयड, उससे फिर आगे सेल डिवीजन होके एम्ब्रियो और फिर उससे हम डेवलप हुए हैं, तो हम लोग जो है वो डिप्लॉयड है। तो इसमें हमारा जो क्रोमोसोम डिप्लॉयड क्रोमोसोम नंबर है वो है 46, या तो हम इसे कह सकते हैं 23 पेयर्स, ओके, या तो हम इसे कह सकते हैं 23 पेयर्स। तो इसमें देखो बेटा, हम लोग डिफरेंस जानने की कोशिश कर रहे हैं दोनों में का डिफरेंस, जो कि है Euploidy और जो कि है अनयूप्लॉइडी। ओके, Euploidy मतलब कि क्या और अनयूप्लॉइडी मतलब कि क्या, इसमें दोनों में का डिफरेंस हम लोग जानने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो है मैंने देखा, मैंने एग्जाम्पल लिया है ह्यूमन बीइंग का, यहाँ पर 23 पेयर्स, ओके, 23 पेयर्स मैं यहाँ पर लिख रहा हूं। तो अभी Euploidy मतलब क्या होता है? Euploidy मतलब कि क्या होता है? लॉस और गेन। यहां पर ध्यान से सुनो बेटा, लॉस और gain of one or more set of chromosome. यहां पर एक वर्ड पर जो है वो एम्फेसिस हमको देना चाहिए, वो है set, set, entire set. Okay, अभी 23 पेयर्स मतलब कि क्या, two sets of chromosomes. Okay, 46 जो क्रोमोसोम्स है बेटा, इसमें कितना सेट है? 23 प्लस 23, ऐसे टू सेट्स है, इसलिए हम इसे कहते हैं डिप्लॉइड। इसे क्या कहते हैं बेटा? डिप्लॉइड। ओके, टू सेट्स है इसलिए हम लोग इसे कहते हैं डिप्लॉइड। ओके, तो यहाँ पर एक जो सेट है मतलब कि क्या, एक क्रोमोसोम, ये दूसरा, ये तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, ऐसे 23 है और उसका एक दूसरा सेट है जिसे कि हम लोग कहते हैं पेयर। 23 पेयर में क्या होता है बेटा, वो जो होते हैं वो होमोलॉगस क्रोमोसोम्स होते हैं, मतलब कि उस पर जो है वो जीन्स सेम होते हैं, या तो फिर एक डोमिनेंट अलील होगा या तो फिर एक रिसेसिव अलील होगा, लेकिन जीन तो सेम ही होते हैं। तो इसके वजह से एक जो होता है एक क्रोमोसोम एंटायर, ऐसे 23 जो अगर क्रोमोसोम हो जाएंगे तो वो हो जाएगा एक सेट। ओके, एक सेट हो जाएगा। जैसे कि हैप्लॉइड में क्या होता है, एक सिंगल सेट होता है। डिप्लॉइड में क्या होगा बेटा, दो सेट्स होंगे। ट्रिप्लॉइड में क्या होगा बेटा, तीन सेट्स होंगे। टेट्राप्लॉइड में क्या होगा बेटा, चार सेट्स होंगे। तो इस तरह से जो है वो सेट्स को हम डिफाइन करते हैं। सेट मतलब कि क्या, एंटायर एक जो पेयर में का एक जो सिंगल सेट होता है उसे हम जो है वो सेट कहते हैं। ओके, मतलब कि यहाँ पर एग्जांपल के जरिए अगर हमने देखा है तो 46 क्रोमोसोम्स में से 23 जो है वो एक सेट हो गया और 23 जो है वो दूसरा सेट हो गया। तो ये हो गया बेटा डिप्लॉइड। क्या हो गया बेटा, डिप्लॉइड। तो डिप्लॉइड में जो है दो सेट्स होते हैं। तो यहाँ पर Euploidy मतलब कि क्या बेटा, Euploidy जो होता है वो क्या होता है, लॉस और गेन ऑफ वन और मोर सेट। मतलब कि क्या, अभी देखो यहां पर मैं जो है यहां पर लिखता हूं, अभी एक सेट कितना 23 पेयर्स का हो गया।
प्लस 23। अगर ये 23 के 23 का लॉस हो जाएगा, तो ये निकल जाएंगे, ये डिलीट हो जाएंगे और सिर्फ और सिर्फ ये 23 ही बचेंगे, इट विल ओनली रिमेन। तो ये क्या एक इसका एग्जांपल हो जाएगा Euploidy. इसका पर्टिकुलर आगे एग्जांपल भी है, वो भी हम लोग देखेंगे, लेकिन मैं एग्जांपल के जरिए आपको अंडरस्टैंड करवाने की कोशिश कर रहा हूं कि यहाँ पर जो है एक एंटायर 23 का 23 अगर निकल जाएगा तो सिर्फ 23 ही रहेगा। तो फिर ये क्या हो गया बेटा, ये हो गया Euploidy का एग्जाम्पल। अगर इस 23 23 जो है उसमें और एक 23 ऐड हो गया, मतलब 23 प्लस 23 प्लस 23, ये हो गया सपोज 46, अ, 56, देन 66 और 23, मतलब कि क्या 69 हो गया। तो ये क्या हो गया भाई, एक सेट का सेट वहां पर ऐड हो गया, ये हो गया अपना ट्रिप्लॉइड। ओके, तीन सेट हो गया। तो ये भी किसका एग्जाम्पल हो गया बेटा, Euploidy का। तो आई थिंक आपको ये समझ में आ गया होगा कि Euploidy क्या है। अभी हम लोग देखते हैं Aneuploidy क्या है। इसको हम लोग जरा डिलीट कर देते हैं। Euploidy आपको आई थिंक समझ में आ गया। अभी हम लोग देखते हैं Aneuploidy क्या है। अभी Aneuploidy में क्या है बेटा, अभी सेम एग्जांपल हम लोग लेंगे। Aneuploidy example of human being, example of human being, okay, example of human being. यहां पर जो है बेटा, यहां पर आप ध्यान से देखो, यहां पर Aneuploidy क्या है, एडिशन और loss of one or more chromosome, one or more chromosome from diploid set. Okay, reference के लिए हमने लिया है डिप्लॉइड सेट, मतलब कि क्या, यहाँ पर ह्यूमन बींग्स का जो डिप्लॉइड क्रोमोसोम नंबर है वो कितना है बेटा, वो है ह्यूमन बीइंग में क्या है 23 पेयर्स या तो फिर 46, 46 क्रोमोसोम्स। ओके, 23 पेयर्स है या तो फिर 46 क्रोमोसोम्स है। इस फोर या हम यहाँ पर 46 क्रोमोसोम्स का टर्मिनोलॉजी यूज करेंगे। इस 46 क्रोमोसोम में अगर एक क्रोमोसोम ऐड हो गया या और टू क्रोमोसोम्स ऐड हो गए, या तो फिर इस 46 में से एक क्रोमोसोम माइनस हो गया और दो क्रोमोसोम माइनस हो गए, मतलब कि क्या 46 में अगर एक ऐड हो गया तो 47 हो गया, और 46 में अगर ऐड हो गया तो 48 हो गया। इसमें भी अगर एक माइनस हो गया तो 45 हो गया और टू माइनस हो गया तो 44 हो गया। तो यहाँ पर क्या हो रहा है बेटा, यहाँ पर सेट का कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं है, एंटायर सेट यहाँ पर डिस्टर्ब नहीं हो रहा है। सेट तो डिप्लॉयड है, है लेकिन इस डिप्लॉयड सेट में क्या है बेटा, एक या क्रोमोसोम या तो फिर ऐड हो रहा है या तो फिर वो सब्सट्रैक्ट हो रहा है। मतलब कि 46 अगर होंगे तो 46 में एक ऐड होने के बाद हो जाएगा 47, एक क्रोमोसोम ऐड हो गया, ना कि एक सेट ऐड हो गया। एक सेट अगर ऐड हो गया तो वो 46 प्लस 23 हो जाएगा, तो फिर वो हो जाएगा 69। यहाँ पर क्या हो रहा है, ओनली वन और मोर क्रोमोसोम यहाँ पर क्या हो रहे हैं बेटा, एक तो वो ऐड हो रहे हैं या तो फिर वो सब्सट्रैक्ट हो रहे हैं, मतलब कि कम हो रहे हैं। तो अगर ये अगर केस रहा कि जिसमें एंटायर सेट में कोई चेंज नहीं हो रहा है, सिर्फ एक या दो, एक या एक से ज्यादा क्रोमोसोम्स दो तीन चार, मतलब कि वो जो है वो ऐड हो रहे हैं या तो फिर वो कम हो रहा है, तो इस केस में क्या होगा बेटा, इसको जो हम कहेंगे वो कहेंगे अनयूप्लॉइडी। क्या कहेंगे बेटा, अनयूप्लॉइडी। तो I hope कि आपको ये Euploidy और Aneuploidy में का डिफरेंस यहाँ पर क्या होगा समझ में आया होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। अभी हम लोग देखेंगे Euploidy के एग्जाम्पल्स। Euploidy के दो एग्जाम्पल्स है बेटा, वो है Monoploidy, एक जो है वो है बेटा Monoploidy. क्या है बेटा, Monoploidy. Monoploidy मतलब कि क्या, जो मैंने आपको एक एग्जाम्पल बताया, it is the loss of one set of chromosome, loss of one set of chromosome. अभी देखो यहां पर, अभी ह्यूमन बींग्स में कितना सेट है बेटा, मैं यहाँ पर अपने कन्वीनियंस के लिए निकालता हूँ ट्वेंटी थ्री प्लस ट्वेंटी थ्री। इसके लिए ह्यूमन बींग जो है वो डिप्लॉयड है, टू सेट्स है यहाँ पर क्रोमोसोम्स के। अगर इसमें से ये 23 यहाँ पर निकल जाएगा, if it gets removed, if it gets removed then what will happen, what will happen, <clears throat> इसमें से अगर एक सेट अगर रिमूव हो गया तो क्या होगा बेटा, यहाँ पर जो है एक ही सीट यहाँ पर चला जाएगा, एक ही सी, ये जो है वो यहाँ पर रहेगा, एक ही सेट यहाँ पर रहेगा, ओनली 23 रहेगा, एक ही सेट रहेगा। तो इस केस में क्या होगा बेटा, इसको हम कहेंगे मोनोप्लॉइड। इसमें क्या कहेंगे इसे, Monoploidy और मोनोप्लॉइड। यहाँ पर सिर्फ जो है एक ही सेट यहाँ पर जो है वो निकल गया और एक ही सेट यहाँ पर रहा, हैप्लॉइड सेट यहाँ पर रहा जो कि है 23। तो ये हो गया बेटा मोनोप्लॉइड। क्या हो गया बेटा, मोनोप्लॉइड। क्या हो गया, मोनोप्लॉइड हो गया।
अभी ये जो है बेटा, ये जो है वो इनवायबल मोस्टली अगर ये मोनोप्लॉइड हो गया तो हैप्लॉइड जो सेट है उसमें से जो ऑर्गेनिजम्स तैयार होंगे या तो फिर वो प्लांट होंगे या तो फिर वो एनिमल्स होंगे, वो इतने वायबल नहीं होंगे। मोस्टली क्या होता है बेटा, वो इनवायबल होते हैं, मतलब कि वो सरवाइव नहीं कर पाते मोस्टली। हाँ, लेकिन उसको भी एक्सेप्शन है, लेकिन मोस्टली वो इनवायबल होते हैं। लेकिन इसका वायबल जो नेचुरल मोनोप्लॉइड का जो एग्जाम्पल है वो है बेटा आपका हनी बी। आप हमने आप यहाँ पर जो सेक्स डिटर्मिनेशन है उसमें देखा कि जो ड्रोन्स होते हैं बेटा, ड्रोन्स, ड्रोन्स जो होते हैं वो मेल्स होते हैं, वो नेचुरली क्या होते हैं बेटा, हैप्लॉइड होते हैं। हैप्लॉइड मतलब कि क्या, उसमें सिर्फ एक ही सेट होता है, only one set of chromosome, only one set of chromosome, जो जिसे कि 16 क्रोमोसोम्स का एक सेट होता है जो हमने देखा, और डिप्लॉइड में 32 होता है। तो ये जो है नेचुरली ऑकरिंग मोनोप्लॉइड से जो कि है एनिमल्स, मतलब कि क्या इसमें इंसेक्ट्स में वो जो है वो दिखाई देता है। तो ये तो हो गया बेटा मोनोप्लॉइड, ओके। और जो फिनोमिनॉन है इसे कहते हैं Monoploidy, जिसे क्या कहते हैं बेटा, Monoploidy. और इसका एग्जाम्पल भी हमने देखा मेल हनी बी। और ये जो है वो प्लांट में थोड़ा सा रेयर होता है, प्लांट में इतना ज्यादा वो दिखाई नहीं देता। अभी हम लोग दूसरा जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे Polyploidy. तो इसे मैं अभी इरेज कर देता हूं। What is polyploidy? Okay, polyploidy क्या होता है बेटा? Polyploidy मतलब कि क्या, यहाँ पर addition of one or more set of chromosome in diploid set. Okay, मतलब कि अभी हम लोग एग्जाम्पल लेंगे, कोई भी एग्जाम्पल लेंगे, फॉर एग्जाम्पल डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म है जिसको हम लिखते हैं टू एन। यहाँ पर अगर सेट ह्यूमन बीइंग का ही एग्जाम्पल लेंगे या तो फिर कोई भी प्लांट का एग्जाम्पल लेंगे। सपोज पाइसम सटाइवन में क्या है बेटा, 14 क्रोमोसोम्स है, डिप्लॉयड नंबर उसका है 14, ऐसा सब 14 क्रोमोसोम्स उसमें प्रेजेंट है। ओके, एक प्लांट में उसका डिप्लॉयड क्रोमोसोम कितना है, टू एन। ओके, अभी, अभी देखो बेटा, यहाँ पर अगर एक से ज्यादा सेट यहाँ पर ऐड हो गया, मतलब कि थ्री एन हो गया, 14 क्रोमोसोम्स मतलब कि क्या, सेवन पेयर्स, ओके, सेवन पेयर्स यहाँ पर हो गए। तो थ्री एन अगर हो गया तो इसमें क्या होगा बेटा, एक सेट, एक सेट मतलब कि क्या, ये 14 है मतलब कि क्या सेवन प्लस सेवन है। एक सेट कितने का है बेटा, सेवन का है। तो थ्री एंड ट्रिप एक सेट यहाँ पर अगर ऐड हो गया तो ये क्या हो जाएगा, seven plus seven plus seven, तो ये हो जाएगा 21 क्रोमोसोम्स। ठीक है, 21 क्रोमोसोम्स एक सेट यहाँ पर ऐड हो गया, तो इसे हम कहेंगे बेटा ट्रिप्लॉइड। क्या कहेंगे बेटा, ट्रिप्लॉइड, मतलब कि तीन सेट। यहाँ पर अगर एक दो सेट यहाँ पर ऐड हो गए, मतलब seven plus seven plus seven plus seven chromosome हो गए टोटल 78। तो ये क्या हो गया बेटा, इसमें क्या हो गया, कितना सेट हो गया, ये हो गया एक, ये हो गया दो, हो गया तीन, ये हो गया चार, तो ये कितना हो गया, चार सेट हो गया, इसलिए इसे कहेंगे टेट्राप्लॉइड। ओके, और ऐसे ही आगे अगर जितने सेट ऐड होते जाएंगे वो Ploidy लेवल उसका उतना बढ़ता जाएगा। तो बेटा ये जो फिनोमिनॉन है Polyploidy की, या तो फिर वो जो पॉलीप्लॉइड्स जो होते हैं ऑर्गेनिजम्स, वो बेटा प्लांट्स में बहुत ही कॉमन है। मतलब जो भी प्लांट्स हम देखते हैं मोस्टली वो क्या होते हैं, पॉलीप्लॉइड्स होते हैं, मतलब कि उसमें नंबर ऑफ सेट्स जो होते हैं वो डिप्लॉइड से ज्यादा होते हैं। हम लोग ट्रिप्लॉइड भी देखते हैं, टेट्राप्लॉइड भी देखते हैं, हेक्साप्लॉइड भी देखते हैं। अभी आप बनाना का एग्जाम्पल ही ले लो, बनाना यहाँ पर जो है वो ट्रिप्लॉइड है, वो बनाना में आपने कभी सीड देखा है? नहीं है। इसका रीजन ही है कि वो ट्रिप्लॉइड है। ट्रिप्लॉइड है मतलब कि क्या, वहां पर जो मियोसिस होता है, मियोसिस में बहुत सारी इरेगुलरिटीज होती है। मियोसिस में क्या होता है, वो जो क्रोमैटिड्स या क्रोमोसोम्स का जो सेपरेशन है वो प्रॉपर ना होने की वजह से वहां पर जो है वो गैमेट्स जो है वो प्रॉपरली फॉर्म नहीं होते। गैमेट्स प्रॉपरली फॉर्म ना होने से वो वहां पर वो जो है फर्टिलाइजेशन उनका प्रॉपर नहीं होता। फर्टिलाइजेशन अगर नहीं होगा तो सीड या फ्रूट सीड वहां पर फॉर्म नहीं होगा प्रॉपरली। फ्रूट्स तो फॉर्म होते हैं लेकिन सीड प्रॉपरली वहां पर फॉर्म नहीं होता। तो उसमें क्या होता है बेटा, प्रोपेगेशन जो होता है वो वेजिटेटिव प्रोपेगेशन होता है, ना कि सीड प्रोपेगेशन होता है, क्योंकि उसमें सीड ही नहीं होते। और इसका one of the one reason है, मेन रीजन है उसका कि वो जो है वो ट्रिप्लॉइड है। अभी वीट का एग्जाम्पल ले लो आप, मैंने यहाँ पर लिखा है वीट ट्रिप्लॉइड हो गया, बनाना वीट हो गया हेक्साप्लॉइड। तो वीट जो होता है बेटा हेक्साप्लॉइड होता है, मतलब क्या उसमें छह सेट्स होते हैं क्रोमोसोम्स के। बच्चों ये बात हमेशा ध्यान में रखो कि प्लांट्स में जो है वो Ploidy है वो बहुत ही कॉमन चीज है। जितना बड़ा साइज प्लांट होगा, जितना फ्रूट का साइज बड़ा होगा, उतना ही उसका Ploidy लेवल बड़ा होगा। और इसके पीछे का रीजन बेटा मैं आपको बताता हूँ, कहां पर भी नहीं दिया होगा, क्योंकि अगर एक सेट बनता है, बढ़ता है, डिप्लॉइड से अगर ट्रिप्लॉइड होता है, ट्रिप्लॉइड से अगर टेट्राप्लॉइड होता है, तो उसमें क्या होता है बेटा, number of genes they get increase. एक सेट में अगर दो सेट में अगर चार जीन्स है तो चार सेट में कितना जीन हो गया, आठ जीन हो गया। तो नंबर ऑफ जीन्स यहाँ पर इंक्रीज होते हैं तो उसका जो एक्सप्रेशन है वो भी बढ़ेगा, उससे जो प्रोटीन बनने वाला है वो भी बढ़ेगा, प्रोटीन बढ़ेगा, उसका क्वांटिटी बढ़ेगा, तो वो जो प्रोटीन, वो जो कैरेक्टर्स कंट्रोल कर रहा है तो उसमें भी फिनोटाइपिक में चेंज आएगा। और इसके वजह से जो है बेटा वो यहाँ पर जो साइज, मतलब रोबोस्ट साइज होती है प्लांट्स की या फ्रूट्स की, तो वो किसके वजह से होती है, उनकी जो Ploidy लेवल है वो ज्यादा होती है। तो ये हो गया बेटा प्लॉइड, Polyploidy, जिसमें कि क्या होता है, वन और more set, set entire set, we are talking about euploidy, therefore यहाँ पर हम लोग सेट की बात कर रहे हैं, यहाँ पर जो है वो एंटायर सेट जो है यहाँ पर ऐड होता है। अभी देखो इसमें दो एग्जांपल्स है, दो टाइप्स है उसके, एक जो है वो ऑटोपॉलीप्लॉइड, ऑटो, ऑटो पॉलीप्लॉइड, और दूसरा जो है वो है एलो पॉलीप्लॉइड। और ऑटो पॉलीप्लॉइड मतलब कि क्या और एलो पॉलीप्लॉइड मतलब कि क्या। तो इसमें क्या होगा, अगर सेम क्रोमोसोम सेट अगर डुप्लीकेट हो गया, मतलब कि एक सेट है बट ये जो ह्यूमन का एक सेट है और एक एंटायर सेट वहां पर सेम डुप्लीकेट हो गया, वो इसमें क्रोमो, इसमें के जीन्स और इसमें के जीन्स जो है वो सेम ही है, सिर्फ डुप्लीकेशन यहाँ पर हुआ है, सेम क्रोमोसोम सेट का डुप्लीकेशन हुआ है, तो इस केस में उससे क्या कहा जाएगा, ऑटो पॉलीप्लॉइड, मतलब खुद के खुद के ही क्रोमोसोम्स का उसने क्या कर लिया, डुप्लीकेशन कर लिया। और अगर दूसरे केस में देखा जाए ऑलो, तो ऑलो में क्या होगा, एक सेट क्रोमोसोम एक ऑर्गेनिज्म का होगा, दूसरा सेट जो है वो दूसरे ऑर्गेनिजम्स का होगा। तो बच्चों ये कहां पर यूज किया जाता है, ये यूज किया जाता है हाइब्रिडाइजेशन में। हाइब्रिडाइजेशन में क्या होगा, एक प्लांट वैरायटी है, दूसरी प्लांट वैरायटी है, दोनों के क्या हो गए कैरेक्टर्स वहां पर मिक्स होंगे। तो यहाँ पर जो है वो एंटायर एक सेट जो है वो एक प्लांट का होगा और दूसरा सेट जो है वो दूसरे प्लांट का होगा, इसलिए मैंने वहां पर लिखा है N one plus N two, मतलब कि एन वन जो है वो एक प्लांट का सेट हो गया, एन टू जो है वो दूसरे प्लांट का सेट हो गया। इसमें ऑटो पॉलीप्लॉइड में क्या हो गया, एन वन प्लस एन वन लिखा है तो ये सेम ही प्लांट का सेट है। तो I think आपको Euploidy समझ में आ गया होगा और उसके जो टाइप्स है Monoploidy और Polyploidy, और Polyploidy में भी ऑटोपॉलीप्लॉइड्स और ओलोपॉलीप्लॉइड्स, ये जो है वो Euploidy के सब एग्जाम्पल्स है। तो चलो बेटा आगे बढ़ते हैं, जो दूसरा टाइप है वो देखते हैं। दूसरा टाइप जो है बेटा वो क्या है, Aneuploidy. अभी Aneuploidy हमने देखा कि यहाँ पर जो है वो सिर्फ एक या एक दो क्रोमोसोम जो है वहां पर ऐड होते हैं, मतलब कि एंटायर सेट यहाँ पर ऐड नहीं होता, सिर्फ एक या दो क्रोमोसोम्स यहाँ पर ऐड होते हैं। तो इसमें बेटा क्या क्या एग्जाम्पल है देखो, पहला जो एग्जाम्पल है Trisomy. क्या बेटा? Trisomy. यहाँ पर हम लोग दूसरा कलर लेंगे, कौन सा एग्जाम्पल है बेटा? Trisomy. तो Trisomy जो है, पहला जो हम लेंगे Trisomy, ट्राई मतलब क्या? तीन। तो इसमें जो डिप्लॉइड सेट है बेटा, डिप्लॉइड सेट में क्या होगा, एक क्रोमोसोम यहाँ पर ऐड हो जाएगा, एक क्रोमोसोम यहाँ पर ऐड हो जाएगा, इसलिए इसे लिखा है two N plus one. Okay, इसके जो एग्जाम्पल है बेटा वो है डाउन सिंड्रोम, जो आप आगे देखने वाले हैं, हम लोग पढ़ने भी वाले हैं डाउन सिंड्रोम। तो एक जेनेटिक डिसऑर्डर है बेटा, जहाँ पर जो हमारे ह्यूमन बींग्स में जो है बेटा, ह्यूमन बींग्स में कितना पेयर्स होता है, 23 पेयर्स होता है। तो 23 पेयर्स में से जो ट्वेंटी फर्स्ट पेयर है, ट्वेंटी फर्स्ट पेयर जो है क्या होता है बेटा, वहां पर एक क्रोमोसोम जो है वो एक्स्ट्रा आ जाता है। मतलब क्या है, 23 के जो पेयर है, मतलब कि क्या है, दो क्रोमोसोम हो गए प्लस इसमें एक आ जाएगा, तो ये क्या हो जाएंगे, तीन क्रोमोसोम हो जाएंगे ट्वेंटी फर्स्ट पेयर को। तो इसके वजह से इसे कहा जाता है Trisomy, मतलब कि एक जो क्रोमोसोम है ट्वेंटी फर्स्ट क्रोमोसोम जो कि ऑटोसोम है बेटा, क्योंकि हमें पता है कि 22 जो होते हैं वो ऑटोसोम होते हैं पहले, और एक जो होता है वो सेक्स क्रोमोसोम की पेयर होती है, जिसमें कि एक्स एक्स हो सकता है अगर वो फीमेल होगी, या तो फिर एक्स वाई हो सकता है अगर वो मेल होगा। तो इसमें बेटा Trisomy में क्या होता है, एक क्रोमोसोम जो है ट्वेंटी फर्स्ट क्रोमोसोम पेयर पे ऐड हो जाता है, फिर उससे वो डिसऑर्डर क्रिएट होता है। ये इतना ही ध्यान में रखो। उसमें जो है जब हम लोग डाउन सिंड्रोम पढ़ेंगे तो उसमें उसके सिम्टम्स, मेंटल रिटार्डेशन वगैरह जो है उसके जो फिनोटिपिक सिम्टम्स है वो भी हम लोग वहां पर देखेंगे। ये डाउन सिंड्रोम जो हो गया एक हो गया, फिर उसके बाद में जो है Trisomy, मतलब कि थर्टीन पेयर पे जो है एक क्रोमोसोम ऐड जाता है। फिर हो गया Trisomy 18, जो जहां पर एटीन जो क्रोमोसोम पेयर है उस पर एक क्रोमोसोम यहाँ पर ऐड हो जाता है। ओके, तो ये Trisomy का एग्जाम्पल जो है वो ह्यूमन बीइंग में वो है डाउन सिंड्रोम। चलो आगे बढ़ते हैं। दूसरा जो टाइप है Aneuploidy का वो है बेटा, वो है बेटा Tetrasomy. क्या है बेटा? Tetrasomy. टेट्रा में क्या होगा, टू एन प्लस जो टू एन क्रोमोसोम नंबर है उसमें क्या होगा बेटा, दो क्रोमोसोम जो है वो ऐड होंगे, ऐड होंगे, दो क्रोमोसोम्स यहाँ पर ऐड होंगे। तो ये जो है वो एनिमल्स में तो ज्यादा दिखता नहीं है, लेकिन वीट्स जो प्लांट है, वीट में हमने देखा कि it is an example of hexaploid. Particularly अगर हम देखें तो वो है ऑलो हेक्साप्लॉइड। ये कैसे प्रोड्यूस हुआ इसका भी है।
टेट्राप्लॉइड का ब्रीडिंग डिप्लॉइड करके फिर वो हेक्साप्लॉइड प्रोड्यूस किया, लेकिन इतने डिटेल में हम लोग नहीं जाने वाले क्योंकि ये beyond the scope of your syllabus है, इसलिए हम लोग वो डिस्कस नहीं करेंगे। सिर्फ आप एग्जाम्पल के तौर पर रखो कि अगर वीट जो अगर आपको पूछा जाए तो वो यहाँ पर Tetrasomy में भी आएगा एग्जाम्पल, लेकिन वहां पर जो है वो रेयर केसेस होंगे, और वो जो वीट अगर टेट्रासोमिक होगा तो वो क्या होगा बेटा, इनवायबल होगा। इनवायबल, इनवायबल मतलब कि क्या, वो आगे प्रोड्यूस नहीं होगा, उससे कोई भी प्लांट वहां पर तैयार नहीं होगा क्योंकि वो इनवायबल होगा। लेकिन जो वायबल वाला है वो है बेटा ऑलो, ऑलो हेक्साप्लॉइड। ऑलो हेक्साप्लॉइड मतलब कि क्या, दोनों तो अनदर प्लांट जहां पर लिए, दो डिफरेंट प्लांट लेके उनका ब्रीडिंग वहां पर करवाया है। तो इसमें टू एन प्लस टू में क्या होगा बेटा कि दो क्रोमोसोम्स ऐड होंगे, तो फिर वो हो गया Tetrasomy. चलो आगे बढ़ते हैं। थर्ड जो टाइप है बेटा, थर्ड जो टाइप है वो है Monosomy. अभी देखो ये दोनों केस में क्या हो रहा है, क्रोमोसोम जो है वो ऐड हो रहे हैं, और ये जो दोनों जो केस है Monosomy और Nullisomy, इसमें क्या होंगे, क्रोमोसोम जो है वो कम होंगे, सब्सट्रैक्ट होंगे। तो इसमें तीसरा जो एग्जांपल है बेटा वो कौन सा है, Monosomy. क्या है बेटा, Monosomy. Monosomy को कैसे लिखते हैं, two N minus one. Two N minus one मतलब कि क्या बेटा, यहां पर देखो आप, इसका जो एग्जाम्पल है वो है टर्नर सिंड्रोम। टर्नर सिंड्रोम जो कि पाया जाता है ह्यूमंस में। तो कि हम लोग कैसे लिखते हैं, forty five plus X, forty five X, okay. तो इसमें क्या होता है बेटा, एक जो एक्स क्रोमोसोम है 45 जो क्रोमोसोम 44 जो हो गए वहां पर वो हो गया ऑटोसोम्स, forty, sorry forty four plus X ऐसा लिखना पड़ेगा। जो टर्नर सिंड्रोम है बेटा, टर्नर सिंड्रोम, तो उसमें क्या होता है, 45 क्रोमोसोम्स ही होते हैं, मतलब क्या 46 में से जो है एक जो है क्रोमोसोम वो क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है, वो कि एक्स क्रोमोसोम होता है बेटा। एक एक्स क्रोमोसोम जो होता है, एक्स क्रोमोसोम यहाँ पर माइनस हो जाता है, मतलब कि 44 प्लस 1 एक्स क्रोमोसोम ऐसा ही यहाँ पर रहता है। तो ये जो सिंड्रोम है इसे कहा जाता है टर्नर सिंड्रोम। इसमें क्या होगा बेटा, टू एन मतलब कि क्या, टू एन जो है ह्यूमन बीइंग में वो कितना रहता है, 46। ओके, उसमें से एक क्रोमोसोम अगर माइनस हो गया तो हो गया 45। ओके, तो इसके लिए इसे कहते हैं टू एन माइनस वन, मतलब कि क्या 46 में से एक क्रोमोसोम माइनस हो गया, तो इसमें से डिप्लॉयड सेट्स में से अगर एक क्रोमोसोम कम हो जाता है तो इसे कहते हैं हम monosomy. It is represented by two N minus one. अभी वो लास्ट का जो टाइप है वो है Nullisomy. Nullisomy में क्या होगा बेटा, जो डिप्लॉयड सेट है उसमें से दो क्रोमोसोम्स यहाँ पर जो है वो माइनस होंगे। इसका भी एग्जांपल है वीट, जो कि बहुत ही रेयरली पाया जाता है। अगर वो हो भी गया तो वो क्या होता है, इनवायबल होता है। ओके, तो I think Nullisomy में क्या होगा बेटा, दो क्रोमोसोम्स यहाँ पर कम होंगे डिप्लॉयड सेट में से। Monosomy में क्या होगा, एक क्रोमोसोम कम होगा। Trisomy में क्या होगा, एक क्रोमोसोम बढ़ेगा। और Tetrasomy में क्या होगा, दो क्रोमोसोम्स यहाँ पर बढ़ेंगे। तो ये सब एग्जाम्पल जो हो गए वो हो गए Aneuploidy की। बच्चों हमने ये जो तीसरा टाइप देखा म्यूटेशंस का, जिसमें कि हमने देखा there are two main types of genomic mutation, जिसे कि Ploidy भी कहा जाता है, Euploidy और Aneuploidy. मतलब Ploidy मतलब कि क्या और जीनोमिक म्यूटेशंस मतलब कि क्या, यहाँ पर जो है वो एंटायर क्रोमोसोम नंबर में चेंज होता है, क्रोमोसोमल एबरेशंस में क्रोमोसोम के स्ट्रक्चर में चेंज होता है। ये डिफरेंस, बेसिक डिफरेंस आप लोग ध्यान में रखो। क्रोमोसोमल एबरेशंस में स्ट्रक्चर में डिफरेंस होता है और इसमें जो है बेटा वो अपने नंबर में चेंज होता है। Euploidy देखा, Aneuploidy देखा। Euploidy में हमने देखा कि एक या एक सेट या तो फिर ऐड होगा या तो फिर वो माइनस होगा, जिसके एग्जाम्पल है Monoploidy और Polyploidy. एक सेट अगर कम हो जाता है तो Monoploidy, डिप्लॉयड सेट में अगर एक से या एक से ज्यादा सेट ऐड होते हैं तो उसे कहते हैं Polyploidy. Polyploidy में एग्जाम्पल देखा ऑटोपॉलीप्लॉइड और ऑलो। अगर सेम ही सेट डुप्लीकेट हुआ तो ऑटोपॉलीप्लॉइड, दो डिफरेंट सेट आ गए दो प्लांट वैरायटी के तो वो ऑलोपॉलीप्लॉइड। Aneuploidy में क्या होता है बेटा, डिप्लॉयड सेट में जो इसमें से जो है वो एक क्रोमोसोम है तो ऐड ऐड होता है, एक दो तीन ऐसे क्रोमोसोम या तो ऐड होते हैं या तो सब्सट्रैक्ट होते हैं, जिसके एग्जांपल हमने देखा Trisomy जिसमें कि एक क्रोमोसोम ऐड होता है, Tetrasomy जिसमें कि दो क्रोमोसोम्स ऐड होते हैं, Monosomy जिसमें कि एक क्रोमोसोम कम होता है, Nullisomy जिसमें कि दो क्रोमोसोम्स कम होते हैं। I hope ये जो जीनोमिक Mutation है इसके जो टाइप है Ploidy ओवरऑल जो टाइप है Ploidy जो Mutation है वो आपको कंप्लीटली समझ में आया होगा। मैंने ट्राई किया है बहुत अच्छी तरीके से आपको समझाने का, और ये भी मैंने खुद प्रिपेयर किया हुआ है चार्ट जो है।
<clears throat> ये से ये सिंप्लीफाइड करके मैंने आपको दिखाया है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं रेफरेंस के लिए। तो बच्चों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आप इस वीडियो के एंड तक आ गए हो और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। ये जो वीडियोस है सब फ्री वीडियोस है बेटा, आपके लिए बहुत हेल्प करने वाले हैं। आपके दोस्तों को भी भेजो, आप खुद इसको सब्सक्राइब करो। तो बच्चों इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे। Thank you.